LCA Tejas Mark 1A की successful testing के बाद हमें ये तो समझ में आ गया कि इंडिया को एक upper hand देने वाला है पर क्या आप जानते हैं ये MiG-21 को 2025 तक पूरी तरह से रिप्तेस कर दे वाला है MiG-21 जिसको हम flying coffin भी कहते हैं इसके crash rate बहुत जादा है रशा ने तो इसका उत्पाद 1985 में ही बंद कर दिया था पर क्यूंकि इंडिया के पास खुद के rights थे इसे manufacture करने के इसलिए इंडिया इसको continue रख रहा था पर LCA Tejas Mark 1A अब इस पूरी fleet को replace करने वाला है जो कि इंडिया का smallest lightest combat aircraft बने जा रहा है